उत्तरप्रदेश के मुख्या योगी आधितनाथ के राज में माफियाओं के खिलाफ ताबर तोड एक्शन हो रहा है चाहे वो कितना भी बड़ा माफिया क्यों ना हो अगर उसने गरीबों की या सार्वजनिक संपत्ती पर अवैद कबजा किया है तो योगी का बुल्डोजर उसके खिलाफ चलना तय है और ये बात पिछले कुछ दिनों से योगी सरकार ने साबित करके भी दिखा दिया है बरेली में किस कदर सपा विधायक के अवैद पेट्रोल पंप को बुल्डोजर ने रौंदा ये पूरे यूपी ने देखा योगी राज में माफियाओं के अवैद संपत्तियों को रौंद रहे बुल्डोजर को लेकर आपके इंज्रिय मंतरी नितिन गजकरी ने भी बड़ी बात बोल दी है सत्ता में लोटने से पहले सीम योगी ने एलान कर दिया था कि 10 मार्च के बाद देखना पूरे यूपी में बुल्डोजर दोड़ेगा और इस बार तो बुल्डोजर में हमने एक नया यंत्र भी लगा दिया है जो माफियाओं को ढूंड कर उनके अवैद संपत्तियों को रौंदेगा प्रदेश भर के जितने भी बुल्डोजर थे सब को अभी से मैंने मर्मत के लिए काम पे लगा दिया है मैंने का एक मेहने अगले एक मेहने के अंदर इनको मर्मत करके ठीक करो इनकी आउसेक्ता दस मार्च के बाद पड़ेगी और भाईो बेनो अब तो इस बुल्डोजर पर हमने आर्टीफीसियल इंटेलिजेंस का भी एक उपकरन नगा नया लगा लिया है ढूंड ढूंड करके माफियों को ढूंडो और निसंकोच एक हाथ पर विकास की छड़ी और दूसरे हाथ पर बुल्डोजर का स्टेरिंग लेकर के पुरे प्रदेश के अंदर घूम पड़ो हम विकास भी कराएंगे और माफिया प्रबृति के तत्व जो इन दो तीन महिनों में फिर से अपना फन उठाने का कुछ सित प्रियास कर रहे हैं इनको फिर से उनकी सही जगे भेजने का इंताम भी करेंगे और इसी के लिए भाईयो बेनो आज मैं आपके पास साया हूँ नौ के दोरान योगी ने जो वादा किया था उनके वादे के मुताबिक 10 मार्च के बाद से ही माफियाओं के खिलाफ बुल्डोजर दाहाडने लगा है और अब तक करीब धाई हजार करोड की संपत्ती जप्त की जा चुकी है योगी राज में माफियाओं के खिलाफ हो रही इस ताबर तोड कारवाही की तारीफ आप तो मोधी सरकार के मंत्री भी करने लगे हैं ABP Network पर Ideas of Indias के कारकरम में जब सड़क परिवाहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गटकरी से जब बुल्डोजर के बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने कहा UP में योगी सरकार ने हिम्मत दिखाई है गुंडों के खिलाफ उन्होंने कड़ी कारवाई की है उत्तर प्रदेश में कानून ववस्था कायम करके दिखाया है बुल्डोजर आसामाजिक तत्वो आराजक लोगों के लिए है जो गलत काम करेगा उसके खिलाफ बुल्डोज पर चलेगा नितिन गटकरी की ये तारीफ बता रही है कि योगी के बुल्डोजर के दाहार सिफ लखनव ही नहीं दिल्ली तक सुनाई दे रही है और ये दाहार माना जा रहा है कि इसी तरह सुनाई देती रहेगी क्योंकि शनीवार को ही अपने ग्रह जिले पहुचे सीम य प्रदेश में माफिया के खिलाब जिरो टॉल लेंस की नीति जारी रहेगी और अफ्राधियों खिलाप जिरो टॉलेंस की नीति का स्रकार कारे कर रही है जनता जनारदन का असरिवाद सरकार के सुरक्षा और कानून ब्यहत्तर कानून बिवस्ता के मुद्दे पर जनता जनारदन का खासतोर पर आधी आबादी का असरिवाद भारतिय जनता पार्टी को प्राप्त हुआ वे पेशेवर, माफिया और अपराधी जो पहले सत्ता का संग्रक्षन प्राप्त करके प्रदेश में गरीबों का, ब्यापारियों का, महलाओं का उनकी सुरक्साख पे सेंद लगाने का कारे करते थे या जिन्होंने सरकारी संपत्ति पर, सारजनिक संपत्ति पर कबजा करके प्रदेश अविवस्ता पैदा करने का कारे किया था जिन्होंने उस समय की विवस्ता के लीकेजेच का लाब उठा करके उस समय भष्टाचार को बढ़ावा दिया था तो पिछली सरकारों के कारेकाल के दोरान जिनों ने अनेतिक रूप से अवैद रूप से सास के संपत्ति पर, सारजोनिक संपत्ति पर, गरीबों की संपत्ति पर, ब्यापारियों की संपत्ति पर कबजा किया हुआ है सियन योगी ने बताया कि अब तक पेशेवर माफियाओं से धाई हजार करोड की संपत्ती जब्त की जा चुकी है और अधिकारियों को निर्देश दिया गया है कि किसी भी गरीब की जोपड़ी तब तक नहीं हटाएंगे जब तक उसे आवास ना दे दिया जाए हम लोगों ने अब तक पच्ची सो करोड उपे की संपत्ती माफियाओं का पेशेवर माफिया इसमें पेशेवर अपराधी भी हैं भू माफिया भी हैं खनन माफिया भी हैं बन माफिया भी हैं पसु माफिया भी हैं इन सभी माफियाओं से जड़ी भी उस संपत्ती को जब्त किया या उसने अपनी जोपड़ी डाली भी है तो जोपड़ी को तब तक प्रसासन नहीं अटाएगा जब तक कि हम उसके लिए बिवस्तित कोई सुरक्सित आवास उपलब्ध न करा दे और इसके लिए पहले से बिवस्ता की गई उसको आप चिन्नित करिए अगर वहां किसी अरक्सित सेनी की category नहीं है तो फिर उस गरीब को वहां उजाड़ा नहीं जाएगा उसको वहीं का पट्टा वहीं पर हम उपलब्ध करवाएंगे लेकिन आरक्सित सिर्णी की है उन स्टितियों में उन्हें सुरक्सित आवास उपलब्द करवाने के बाद फिर विवस्ता देंगे ऐसे स्टीट वेंडर को विवस्तित पुनरवास करने की विवस्ता और उन्हें सुरक्षित रुप से अपने रोजगार को उपलब्द करवाने के संभावनाओं को आगे बढ़ा करके पीम स्वनिधी का भी उप्योग करते भे राज्य सरकार इस पर कारे कर रही है और इसलिए बहुत सक्त इदायत दी गई है कि प्रदेश सरकार की जो एंटी भू माफिया टास्क फोर्स की कारवाई है या कारवाई पेसेव और माफिया और अपराधियों के लिए है किसी गरीब निर्ही कमजोर ब्यक्ति के लिए नहीं है और उसके प्रती एक संबेदना और सानभूती हमारी पूरी होने चाहिए इस बात को जरूर ध्यान रखेंगा इस बात को आप भी जानते हैं कि योगी के सत्ता में लोटते ही एक बुल्डोजर रफ्तार पकड़ने लगा है लेकिन इसी दोरा निवडा से एक ऐसा मामला भी सामने आया था जहां एक गरीब जूस वाले के खिलाब बुल्डोजर की कारवाई की गई थी और निवडा प्राधी करण उसकी मशीन तक उठा ले गई थी जिसके बाद उसके रोते हुए एक वीडियो वाइरल हुई थी शोशल मेडिया पर वीडियो वाइरल होने के बाद हाला कि विंडिस सदीश गुजर को जूस निकालने वाली मशीन वापस कर दी गई थी उसे विंडिस जोन में जगा भी दी गई जिसके बाद उसने खुच सीम योगी को इसके लिए धन्यवाद दिया था सामने सेक्टर बियालिजिस की तरफ दादरी और गन्य का जूस बेशने के लिए कोलू लगाया था मेरे पास कोई बेड लेडिंग लैसंस नहीं था नोजडा अठेटी के स्टाप की चेतामनी के बाद मैंने अपना कोलू नहीं अठाया गया जिसके कारण अठेटी ने मेरा कोलू जपत कर लिया था अब मुझे मेरा कोलू बापिस मिल गया है और अजगित बेंडिंग जौन में जगे मिल गई है मानिये मुखमंती योगी इतनाद जी को मैं बहुत बहुत धन्वाद देता हूँ इस तरह से गरीब स्ट्रीट वेंडरों के खिलाप कारवाही की वज़े से सीम योगी ने साफ कर दिया है कि बुल्डोजर की कारवाही गरीब और स्ट्रीट वेंडरों के खिलाप नहीं होगी इतना ही नहीं स्ट्रीट वेंडरों की सुवेवस्थित पुनरवास और उने स् तो बता रहा है कि सरकार की मनशा साफ है कि गुंडे बदमाश और माफियाओं के खिलाब जहां योगी सरकार जीरो टॉलरेंस की नीती पर काम करेगी तो वही गरीबों के आशिया ने और स्ट्रीट वेंडरों के खिलाब बुंडोजर नहीं चलाया जाएगा सरकार के इस कदम पर आपका क्या कहना है कॉमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं साथी वीजियों को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें